गरीब से करोड़पति बनने की कहानी अक्सर संघर्ष, मेहनत और धैर्य की मिसाल होती है। इस प्रकार की कहानियों में एक सामान्य व्यक्ति का अदम्य साहस और अपने सपनों के प्रति समर्पण ही उसे समाज में एक महत्वपूर्ण स्थान दिलाने में सहायक होता है। इस कहानी में हम रामू नाम के एक व्यक्ति की जीवन यात्रा पर ध्यान केंद्रित करेंगे, जिसने गरीबी में जन्म लिया, संघर्षों का सामना किया और अंततः एक सफल उद्यमी और करोड़पति बना। प्रारंभिक जीवन। रामू का जन्म एक छोटे से गांव में हुआ था, जहां सुविधाएं बहुत कम थीं। उसके पिता किसान थे, जिनकी आय बहुत कम थी। परिवार में पांच लोग थे, रामू, उसकी माँ, पिता और दो छोटे भाई। रामू का बचपन तंगहाली में बीता। गांव में शिक्षा का स्तर भी बहुत कम था, लेकिन रामू का पढ़ाई में मन लगता था। उसके माता पिता उसे पढ़ा लिखाकर बड़ा आदमी बनाना चाहते थे, लेकिन परिस्थितियां हमेशा अनुकूल नहीं थीं। शिक्षा और संघर्ष। जब रामू ने पांचवीं कक्षा पास की तो उसके गांव में उससे आगे की शिक्षा की सुविधा नहीं थी। उसके पिता के पास उसे शहर भेजने के पैसे भी नहीं थे। रामू ने इस कठिनाई के बावजूद हिम्मत नहीं हारी। उसने अपनी पढ़ाई को जारी रखने के लिए गांव के एक छोटे से पुस्तकालय से किताबें उधार लेना शुरू किया। वो दिन में अपने पिता के साथ खेतों में काम करता और रात में पढ़ाई करता। एक दिन गांव के एक शिक्षक ने रामू की लगन देखी और उसकी मदद करने का निश्चय किया। उन्होंने रामू को सलाह दी कि अगर वो आगे की शिक्षा के लिए शहर जाना चाहता है तो कुछ पैसे कमाने के लिए उसे शहर में कोई छोटा काम तलाशना चाहिए। रामू ने शिक्षक की बात मानी और शहर की ओर रवाना हुआ। शहर में संघर्ष और नौकरी। शहर में पहुंचने के बाद रामू को एहसास हुआ कि यहाँ जीवन गांव से कहीं ज्यादा कठिन है। यहाँ रोजगार की तलाश में हजारों लोग थे और सभी के लिए अवसर सीमित थे। रामू ने शुरुआत में एक चाय की दुकान पर काम किया, जहां उसे दिन भर मेहनत करनी पड़ती थी, लेकिन उसने अपने सपनों को कभी छोड़ा नहीं। चाय की दुकान पर काम करते हुए उसने अपनी पढ़ाई जारी रखी। वो ग्राहकों के बीच में किताबें पढ़ता और रात को देर तक पढ़ाई करता था। उसकी मेहनत का फल यह हुआ कि उसने अच्छे अंकों से दसवीं की परीक्षा पास की। अब रामू का सपना था कि वह कुछ बड़ा करे, लेकिन इसके लिए उसे अधिक पैसे की जरूरत थी। छोटे व्यवसाय की शुरुआत। एक दिन चाय की दुकान पर बैठे हुए रामू ने देखा कि शहर के लोग छोटे मोटे कामों के लिए इधर उधर भटकते रहते हैं। यह देखकर उसके मन में एक विचार आया। उसने सोचा, क्यों न मैं एक ऐसा व्यवसाय शुरू करूं जहां लोगों को उनके छोटे मोटे कामों में मदद मिल सके।
रामू ने अपनी थोड़ी सी बचत से एक छोटा सा स्थल खोला, जहां वह लोगों के दैनिक आवश्यकताओं से जुड़े काम, जैसे बिजली का बिल भरना, सामान खरीदना आदि करने लगा। उसकी सेवाएं लोगों को बहुत पसंद आईं और धीरे धीरे उसका काम बढ़ने लगा। व्यवसाय का विस्तार। रामू ने देखा कि उसके पास अब कुछ पैसे इकट्ठे हो चुके हैं। उसने इस पैसे का उपयोग करके एक छोटा सा दुकान किराए पर लिया और अपना व्यवसाय बढ़ाने का निर्णय लिया। अब वह सिर्फ छोटे कामों तक सीमित नहीं रहा। उसने एक ई कॉमर्स साइट शुरू की, जहां लोग ऑनलाइन अपनी जरूरत के सामान ऑर्डर कर सकते थे। रामू ने अपने व्यवसाय में तकनीकी बदलाव लाने पर भी ध्यान दिया, जिससे ग्राहकों को और सुविधाएं मिलने लगीं। कड़ी मेहनत का परिणाम। रामू का व्यवसाय धीरे धीरे शहर में एक ब्रांड बन गया। उसकी सेवाओं की मांग अब न सिर्फ उसके शहर में, बल्कि आसपास के शहरों में भी बढ़ने लगी। उसने कई लोगों को रोजगार दिया और अपने व्यवसाय का विस्तार देश के अन्य हिस्सों में भी किया। उसकी मेहनत और लगन का परिणाम यह हुआ कि अब वह करोड़पति बन चुका था। सफलता का रहस्य। रामू की सफलता का सबसे बड़ा कारण उसकी कभी हार न मानने की आदत थी। उसने गरीबी में भी अपने सपनों को जिंदा रखा और उन्हें पूरा करने के लिए दिन रात मेहनत की। इसके अलावा उसने हमेशा अपने ग्राहकों की जरूरतों को समझा और उन्हें सर्वोत्तम सेवाएं प्रदान करने की कोशिश की। अंत में रामू की कहानी उन लाखों लोगों के लिए प्रेरणा है जो कठिन परिस्थितियों का सामना कर रहे हैं। यह कहानी हमें यह सिखाती है कि अगर हमारे पास इच्छाशक्ति और दृढ़ संकल्प हो, तो हम किसी भी कठिनाई को पार कर सकते हैं। गरीबी और कठिनाइयां सिर्फ एक चरण होते हैं। असली सफलता तब मिलती है जब हम इन कठिनाइयों से सीखकर आगे बढ़ते हैं। रामू अब एक सफल उद्यमी है, लेकिन वह अपने अतीत को कभी नहीं भूलते। वह नियमित रूप से गरीब बच्चों की मदद करते हैं और उन्हें शिक्षा और अन्य सुविधाएं प्रदान करते हैं। रामू का मानना है कि अगर उन्हें सही समय पर मदद मिली थी, तो अब वह दूसरों की मदद करके समाज को कुछ वापस देना चाहते हैं। इस कहानी से यह स्पष्ट होता है कि यदि कोई व्यक्ति सच्चे मन से मेहनत करे, तो वह गरीबी से करोड़पति बन सकता है। जीवन में आने वाली कठिनाइयों से घबराने की बजाय हमें उनसे सबक लेना चाहिए और अपने लक्ष्यों की ओर निरंतर प्रयासरत रहना चाहिए।